आज मैं आप लोगों को बहुत ही छोटा बैंजो दिखाऊंगा जो साइध आपने इतना छोटा बैंजो कभी भी देखा होगा आप लोगों ने बैंजो बहुत देखेंगे लेकिन इतना छोटा बैंजो आपने कभी नहीं देखा होगा इसके अंदर बैंजो है इसके अगर ल आवाज को अच्छी तरीके सुनावा कि कैसा बोलता है कैसा बसता कैसे इसमें बटने लगी है आपने साइध ही ऐसा बैंजो इतना चोटा कभी भी देखा होगा तो प्लीज वीडियो को पूरा जरूर देखना आओ मैं आप लोगों को इसको खोल करके अच्छी तरीके दिखा और इसकी आवाज भी बहुत प्यारी बैंजो है इसमें प्लागिे हैं बडन में की तरह से बठने लगी है कीची आवाज का सबकूत सुनाता है यह हमारा है पूरा बैंजो मैं इसको दूरा अच्छी तरीके से. पूरा बेंजो दिखाता हूँ ताकि अपनों देखो कितना छोटा है कितना प्यारा बेंजो है कितना देखने में अच्छा लग रहा है इसमें इधर साइड में ये जो है ये तार वाली सिस्टम है इसमें तार फिट होते हैं जो यहां से आकर के यहां पे लगते हैं इसमें इ के अथार और इसमें ये बटने लगी हैं बटने सेम जैसे हर्मोनियम की होती है वैसे ही बटने लगी हैं अगर इसमें बटनों के बात करूं तो कितनी बटने लगी हैं एक दो तीन चार पांच छे शाथ आठ नो दुझ गेरा बारा तेरह चोदह बंद्रह 16 17 18 19 20 22 23 24 24 बटने लगे हैं देखो यह अंदर भी खुश क्योंकि यह काफी पुराना हो गया है तो उतना अच्छा नहीं बचा इसकी रिपेरिंग कराने वाली है और यह बचता बहुत सुरीला है मैं आप लोगों को इसको अभी बजा करके भी दिखा रहा हूं एक बाइस को प सुनने में कैसा लगता है इसको बजाने के लिए मैंने एक ब्लेट का सारा लिया हूं क्यूंकि इसमें पत्ति आती है बजाने के लिए वह मेरे पास खो गई हो पत्ति नहीं तो मैं इसको ब्लेट से बजाओंगा यहां पर खुर्चना पड़ता यहां पर तब यह बैंजो तब यहां लगी होती है उसमें भी आपको यहां पर घिषना पड़ता है तब ही वह बोलता है अच्छे से बजा करके सुनाता हूँ कैसा बोलता है तो इस प्रकास है कुछ इसका सउंड है इसमें खाली भी सिंगल तार ये लगा है बाके इसने भी तार थे सायद तार इसके तूट चुके इसमें खाली एक सिंगल तार एक ही है और इस बेंजों के भी मरमत कराने वाली है इसकी पूरी सेटिंग कराने वाली है इसको अच्छे से बनवाने वाला है अगर अच्छा बन जाए इसमें सायद तार पड़ जाए तो इह अच्छा खासा बोलेगा मैं आप लोगों को एक गाना बजा करके और दिखाता हूं देख तो आप लोग कमेंट करके जोन बताना कि आप लोगों को इसका साउन कैसा लगा और यह हमारा बैंजो आप लोगों को कैसा लगा इस बैंजो में भी काफी काम है तार डलवाना है सब्सक्राणा है तब बैंजो थोड़ा अच्छा बोलेगा और शीखने के लिए बहुत तो अगर आप लोगों को वीडियों अच्छा लगा तो फिडियों को लाइक, कमेंट, सेर भी कर दिना और अगर भी तर्सकारइब नहींगें तो फिज आ प लोगों से रेक्वेच्ट है कि चैलल को सबस्कार करें बहला इकन को आल पर पर जरूर प्रेस, का लिना आम मिलते तक ले जाए